Hi everyone, welcome back to S and K's kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही टेस्टी और यम्मी paratha recipe लाई हूँ। इसे बनाने में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए इसे बनाने का प्रोसेस देखते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है कुछ बॉइल्ड आलू, एक कप मैदा, तीन से चार चॉप्ड ग्रीन चिली, थोड़ा सा चॉप्ड अनियन और कोरिएंडर लीव्स। तो सबसे पहले हम डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने मैदा डाल दिया है। अब इसमें हम एक चम्मच से थोड़ा सा कम पिंक सॉल्ट डालेंगे और थोड़ा सा क्रश करके हम अजवाइन डालेंगे, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा। अब इसमें हम ग्रीन चिली डाल देंगे, अनियन डाल देंगे और कोरिएंडर लीव्स डाल देंगे। आप इसमें ढेर सारा कोरिएंडर लीव्स डालिए, इससे काफ़ी कलरफुल दिखता है और खाने में भी काफ़ी टेस्ट इसका अच्छा हो जाता है। इसका डो तैयार करते समय ध्यान रखें आप, इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। इसका डो हम आलू की हेल्प से लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से ग्रेटर की हेल्प से आपको बॉइल्ड आलू को ऐसे ग्रेट कर लेना है। आप इसे सिंपली हाथ की हेल्प से भी मैश करके यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको दोनों तरीका दिखा देती हूँ। और इसी आलू की हेल्प से हम इसका प्रॉपर डो तैयार करेंगे, पानी बिल्कुल भी इसमें ऐड नहीं करेंगे। अब इसे ऐसे मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप आलू को मैश करके भी यूज़ कर सकते हैं। आपको जो ज़्यादा कन्वीनियंट लगे आप वो यूज़ कर लें। तो देखिए प्रॉपर डो तैयार हो रहा है इससे, इसमें पानी की नीड बिल्कुल भी नहीं है। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने से ये आपके हाथ में जो इतना ज़्यादा चिपक रहा है वो चिपकेगा नहीं, तो ऑयल आप थोड़ा अच्छे से डाल लें। अब इसमें हमने डाला है जीरा पाउडर। ये देखिए प्रॉपर डो तैयार हो गया है इसका। अब इसमें एक चम्मच डालेंगे हम आमचूर पाउडर। आप चाहें तो इसमें लेमन जूस भी यूज़ कर सकते हैं।
इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। देखिए डो बन करके तैयार हो गया है। अब हम पराठा बनाने का प्रोसेस देखेंगे। तो हाथ में ऑयल लगा करके आपको ऐसे लोई बना लेना है और इसको हल्के हाथ से ऐसे प्रेस करके फ्लैट कर लेना है। उसके बाद इसे हम मैदे में ऐसे आ, लगा करके इसे रोल करेंगे। आप चाहें तो इसमें तेल या घी लगा करके भी इसे रोल कर सकते हैं, बट ऐसे मैदा लगा करके रोल करना काफ़ी इजी होता है और इसका शेप भी काफ़ी अच्छा आता है। अब इसे हम सेकेंगे। तो तीन से चार मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पे आपको सेकना है। इसके ऊपर हम घी लगा रहे हैं, आप चाहें तो इसमें ऑयल भी लगा सकते हैं। और बस इसे ऐसे फ्लैट करते रहना है ताकि ये दोनों साइड से अच्छी तरीके से सिक जाए। तो ये देखिए, अभी गैस का फ्लेम आपको थोड़ा स्लो कर देना है और इसे ऐसे स्लोली स्लोली प्रेस करते रहना है। घी लगाने के बाद आपको इसे कंटिन्यूअसली ऐसे प्रेस करते रहना है ताकि इसका कॉर्नर जो है, साइड्स जो हैं वो भी प्रॉपर कुक हो जाए। तो इसे सेकने में चार से पाँच मिनट लगता है और ये काफ़ी अच्छी तरीके से सिक जाता है। तो ये देखिए, अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक और मैं रोल करके आपको दिखा दे रही हूँ। हाथ में पहले ऑयल लगाना है, फिर इसे ऐसे हल्के हाथ से फ्लैट करना है। उसके बाद इसे मैदे में ऐसे लपेट लेना है ताकि ये काफ़ी अच्छी तरीके से रोल हो। तो हल्के हाथ से इसे रोल करना है। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा। आप इसे सब्जी के साथ या चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, या आप चाहें तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी आता है। तो देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से ये सिक गया है। आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मैं इसे सब्जी के साथ सर्व करूँगी, वो मैं आगे आपको दिखाऊँगी। तो ये देखिए, गर्मा गर्म पराठा बन करके तैयार है। अब इसे हम सर्व करके दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए, ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। I hope आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंजॉय।